तोप 3 best smartphone अटर 40,000 तो बई अगर आपका बड़िड 40,000 है 40,000 के budget range में आप एक smartphone देखना चाहते हो तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि मैं आपको top 3 तो नहीं बताऊंगा मैं अज आज आपको top 5 smartphone बताऊंगा जो कि आप 40,000 के budget range में ले जगते हो जादे समय खराब नहीं वाली है मैं आपको बता देना चाहता हूं कि दो colors में देखने को मिलता है black color में and silver color में अगर मैं इसकी display की बात करूँ आपको IPS LCD देखने को मिल जाती है जो कि 144 refresh rate के साथ देखने को मिल जाती है जो कि gorilla glass 5 की production के साथ देखने को मिल जाती है फून जो है वो solid है aluminum frame के साथ देखने को मिलता अगर गिर भी जाता है तो खराब वगरा नहीं होने वाला आप normally यूज़ कर सकते हो दो विर्ट में फून देखने को मिलता है 6 GB RAM के साथ and 8 GB RAM के साथ storage वेरिट आपको एक देखने को मिलेगा मतलो आपको 128 GB storage देखने को मिल जाता आपको triple camera देखने को मिल जाता है 64 MP plus 30 MP plus 5 MP जिस पर आप 8K video shoot कर सकते हो and 4K shoot भी कर सकते हो आपको तगड़ा chipset देखने को मिल जाता है जो कि snapdragon 865 processor के साथ देखने को मिलता है बहुत अगर अगर आपने hardcore gaming करनी है आप सभी के लिए भी perfect deal होने वाला है प्लस अगर आप multitasking करन जाते हो आप कर सकते हो seven animated technology के साथ बेज़ा है मैं selfie आपको बताना बूल गया आपको selfie 20 में आपको 4K option तक भी नहीं देखने को मिलता है जो कि थोड़ा सा माइनस बड़ आजाता है अभी बात करते हैं battery की five total MH की battery मिल जाती है fast charging की बातकुरा को 33 watt का fast charging देखने को मिल जाती है इस smartphone में तो यहर main specification में आपको बता दिए MI10T pro के अगर आप इस smartphone के और जाना जाते हो आप जा सकते हो smartphone यह भी पूरा आपको लूट गर देखने को मिल जाता है तो MI lover आपके लिए perfect deal हो सकते है अभी अगर आपका परेड़ 40,000 है आप इस smartphone के और जा सकते हो आगे बात करते ह है number 4 की number 4 की बात करो number 4 पर यार मैंने रखा IQ 003 को तो सबसे पहले बही मैं आपको यह चीज़ बता देना चाता हूँ कि आपको 5G smartphone तो मिली जाता है उसके साथ अगर आपने multitasking करने हैं high siding पर अगर आपने gaming करने हैं तो बही आप कर सकते हो 40,000 के budget range में आपको 12GB RAM के साथ द लगड़े हैं एंड इसका design लोग वगरा भी बहुत अपर है यह तीन colors में देखने को मिलता है लेकिन जो इसका orange color आता है वो बहुत ही ज्यादा मतलब इसको बहुत सूट करते हैं 2020 में बहुत यह smartphone बिखाया है बहुत लोगों ने पसंद किया अगर मैं इसके chipset की बात करू हैं तो aluminum frame के साथ देखने को मिलता है glass back के साथ मिलता है मतलब यह अगर गिर भी जाते तो खराब वगरा नहीं होने वाला तूटने नहीं बाला एंड मैं आपको बता देना चाहता हूँ यह 5 वेरेंड में देखने को मिलता है 6GB RAM के साथ 8GB RAM के साथ 12GB RAM के साथ एंड जो storage वेरेंड है वो आपको different देखने को मिल जाता है आपको core camera setup मिल जाता है 48MP plus 30MP plus 30MP plus 2MP जिस पर आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो अगर मैं selfie की बातों को 16MP selfie मिल जाती है लेकिन आपको selfie में 1080p option मिलता है आपको 4K option नहीं देखने को मिलता 4400MH की battery देखने को मिल जाता है तो main specification तो मैंने आपको बता दिये IQ 003 के अगर आपने इस smartphone के और जाना है आप इस smartphone के और भी जा सकते हो ये smartphone भी आपको बहुत ही ज़्यादा आप पर मिल जाता है 2020 में बहुत creators ने इनको पसंद किया तो भई अगर आप भी लेना जाते हो आ streaming करनी है अगर आपको slim and stylish smartphone चाहिए आप सभी के लिए भी perfect deal हो सकता है IQ 003 आगे बात कहते है नंबर 3 की नंबर 3 की बात करूँ नंबर 3 पर यार मैंने रख्या OnePlus 8 को तो भी अगर आप OnePlus लवरो आप इस smartphone के और जा सकते हो अगर मैं smartphone की बात करूँ जब से पहले भी मैं आपको पता देना चाहता हूँ ये smartphone भी आपको 5G देखने को मिलता है color look design होगार आपको इसका भी बहुत ही ज RAM के साथ देखने को मिलता है आपको fluid AMOLED display मिल जाएगी जो की 90 refresher के साथ देखने को मिलती है अगर मैं बात करूँ इसके chipset की तो इसमें भी आपको snapdragon 865 देखने को मिल जाता है जो की 7 nanometer technology के साथ बेस्ट है अगर आपने high setting पे gaming करनी है आप easily normally कर सकते हो ये smartphone दो वेरिड में आप एकसल प्लस 60 में आप एकसल प्लस 2 Megapixel जिस पर आप 4K वीडियो शूट कर सकते हो 30 and 60 fps पर ठीक है आपको 60 Megapixel के साथ सेल्फी मिल जाती है जिस पर आप 1080p पर वीडियो शूट कर सकते हो अगर मैं बात करूँ इसके बैंटरी की तो आपको 4300 mh की बैंटरी मिल जाती है इसको बहुत ही ज्यादा लूगों ने पसंद किया 2020 में बहुत स्मार्टफून ये बिके हैं तो इसको आपने इन स्मार्टफून की बात कर लेती है नंबर टू की बात को रहूं, नंबर टू पर यार मैंने रखा है Samsung Galaxy S20 FE के तो यार अगर मैं स्मार्टफून की बात करूं तो यार यह six colors में देखने को मिलता है, सभी color आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद है यह स्मार्टफून मुझे खुद को बहुत पसंद है, अगर मेरा budget 40,000 होता है, तो मैं Samsung Galaxy S20 FE की और जाता है, बिगस 5G स्मार्टफून है, डिजाइन लुक वगरा है, बहुत अपरा है, चिपसेट तगड़ा मिल जाता है, अगर आपने हार्ड कोर गेमिंग करने हैं, आपने इजली नौनी कर सकते हो, सबसे अच्छी बात मैं आपको बताऊं, तो इसके जो camera quality है न, वो बहुत अगड़ी, अगर आपको camera की according smartphone चाहिए, Samsung Galaxy S20 FE आपके लिए perfect choice हो जकता है, आप इस smartphone की और जा सकते हो, आपको 4K option मिल जाता है, back camera में, and front camera में भी आपको 4K option मिल जाता है और और क्या चाहिए, अगर आपने vlogging करनी है, real जबनानी है, TikTok बनानी है, photos click out करनी है, selfie click out करनी है, आप सभी के लिए perfect deal होने वाली है, अभी बात कर लेते हैं, इसके main specification की थोड़ा सा deeply बात कर लेते हैं, तो यह display की बात करूँ, इसमें आपको 6.5 inch की display देखने को मिलेगी, ज जो की 120 refresh rate के साथ देखने को मिल जाते हैं, तो Samsung के phones की खासियत होती है, इनकी display, इनकी battery life and इनका privacy system, अगर मैं chipset की बात करूँ, आपको snapdragon 865 देखने को मिल जाते हैं, जो की 7 nanometer technology के साथ based है, अगर मैं variant की बात करूँ तो यह smartphone teen video में देखने को मिलता है, 6GB RAM के साथ, जो भी budget में set बैटता है, आप उसके और जा सकता है, आपको triple camera मिल जाता है, 12 megapixel प्लस 8 megapixel प्लस 12 megapixel ठीक है, पहले कलेक बोलने लगा था, आपको 4K option मिल जाता है, आपको 4500 mAh की battery मिल जाते है, fast charging sport करता है, 25 watt के साथ, प्लस आपको wireless charging भी देखने को मिल जाते है, 15 watt के साथ, एंड reverse charging स्पोर्ड करता है, यह smartphone, तो यहार, main specification मैंने आपको बता दिये, Samsung Galaxy S20 FE के भी तो पही आप इस smartphone के और जा सकते हो, अगर आपको design, color of camera matter करते है, specification भी दगड़े चाहिए, camera quality भी आपको दगड़ी चाहिए, अगर आपका प्रेट 40,000 है, इस budget range में, Samsung Galaxy S20 FE बहुत ही ज़्याद अपर smartphone चला जाता है, तो इस चीज़ को आप दियान में रखना, आगे बात करते है, number one की, number one की बात करूं, number one पर यार, मैंने रखा है, Asus ROG Phone 3 को, तो सबसे पहले भी मैं आपको यह चीज़ बता देना जाता हूँ, पहले इसका price 50,000 देखने का मिलता है, लेकिन अभी इसक इसका price कम हो गया, because Asus ROG Phone 5 है, वो लाउंच हो गया, इसका price कम हो गया, आपको देखने का मिल जाता है, 40,000 के बजल में, वैसे इसका price है, 41,000, इस चीज़ को आप दियान में रखना, अभी बात करते है, इसके specification की, के display की बात करते है, तो आपको 6.59 inch की display देखने को मिल जात या, air trigger देखने को मिल जाते है, मतलब इसके specification बहुत है, gaming के लिए perfect smartphone है, cdc बात है, chipset की बात कुरा, आपको snapdragon 865 देखने को मिल जाते है, जो की 7 nanometer technology के साथ based है, and मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये smartphone आपको 5 वेरिड में देखने को मिलता है, 8GB RAM के साथ, 12GB RAM के साथ, and 16GB RAM के साथ, and आपको triple camera मिल जाता है, 64 megapixel, plus 30 megapixel, plus 5 megapixel, पहले 2 megapixel बलने लगा था, आप 8K वीडियो शूट कर सकतो है, and 4K वीडियो शूट कर सकतो, back camera में 24 megapixel के साथ, आपको selfie मिल जाते है, इस selfie में आपको 4K option नहीं देखने को मिलता, आपको 6000 mh की battery मिल जाते है, reverse charging स्पोर् प्लस, ये smartphone gaming के लिए perfect है, आपको like cooling system देखने को मिल जाता है, जो कि आपके smartphone को heating issue में नहीं जाने वाला, अगर आप hardcore gaming करोगे, तो वो heat नहीं होने वाला, जल्दी, जितनी भी आपने hardcore gaming करनी है, आप कर सकते है, जो smartphone है, वो बना ही gaming के लिए, बना ही multi-dasking के लिए, तो यार अभी मैंने आपको इतने smartphone बता दिए, तो यार अगर आपको gaming के लिए चाहिए, असूस rock phone 3 आपके लिए perfect deal हो सकता है, अगर आपको इतने smartphone बता दिए, जो भी आप लेना जाते हो, आप ले सकते हो, तो यार अभी मेरी वीडियो, ये ही पर हो जाती है, अगर आपको मेरी व दोस्तों को बेदना, दोस्तों के भी दोस्तों को बेदना, उनको भी कहता है कि जानको कोदे सब्सक्राब विडिए को करते, लाइक और इंस्ताग्राम पर करें, फॉल्लो लिंक वगर आया, आपको डिस्क्रिप्रिशी बाक्ष ने देखने को मेल जाए, उसको चाहूर कर अभी मेलते नाक्स वीडियो मेंने वीडियो को जात, थेंक यू